हेलो तो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे से होंगे और मैं भी बिल्कुल अच्छे से हूं। तो आज की जो वीडियो है वो देखने के लिए आप चैनल पे आ चुके हैं, इसके लिए आपका धन्यवाद। और चलिए आगे की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ये लटकन वाला डिज़ाइन ही आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे इसको बिना किसी झंझट के, बिना किसी परेशानी के बिल्कुल अलग तरीके से मैं इसको बताऊंगी। तो अगर आप उसको वीडियो को पूरा देखते हैं तो आप भी ये बनाना सीख जाएंगे।
जितनी ये प्यारी लटकन आपको डिजाइन में दिख रही है उतना ही आसान इसको बनाना है। तो चलिए मैं बता देती हूँ आपको कि हमें क्या क्या यहाँ पे चाहिए होगा। चाहिए होगा हमें सिर्फ और सिर्फ कपड़ा। जो भी कपड़े की आप लटकन बनाना चाह रहे हैं वो लटकन ले लीजिए और डोरी ले लीजिए। सिर्फ इन दो चीज़ों से ही हमारी ये बन करके रेडी हो जाएगी।
इसके लिए जो मैंने मेजरमेंट की अगर बात करें तो बड़े वाला जो पीस है वो लिया है मैंने फाइव बाई फाइव का, उसके अलावा छोटे वाला लिया है मैंने फोर बाई फोर का, और उसके बाद जो तीन नीचे लगने वाले हैं ये लिए मैंने थ्री बाई थ्री के। तो यानी कि पाँच, चार और तीन का ये मैंने इसलिए रख लिया है ताकि आप सब भी अच्छे से समझ सकें कि ये कितने कितने का हमने लिया था। इसके बाद देखिए डोरी जो है उसकी कटिंग भी मैं आपको बता देती हूँ। चार चार इंच की हमने यहाँ पे दो डोरी ले ली है। उसके बाद एक हम ले लेंगे पाँच इंच की, जो नीचे लटकाएंगे ना वो वाली डोरी है ये लटकन के लिए। ऊपर वाली डोरी जो है बांधने के जो काम आएगी वो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, छोटी या बड़ी जितनी भी आपको चाहिए वो आप ले लीजिए। तो देखिए बनाना बिल्कुल ही आसान है। जैसे पाँच वाला जो था उसको भी हम इस टाइप से पाँच इंच का जो पीस था एक हमारा और एक था हमारा चार इंच का। तो जिनको भी अगर दिक्कत हो रही है तो वो थोड़ा सा अगर ध्यान से देखेंगे वीडियो को तो पूरा उनको डिटेल में समझ में आ जाएगा। ये देखिए जो दो पार्ट हमारे थे, जो बीच की जो बटरफ्लाई बनाने के लिए हमने यूज की थे, उनको सेंटर से हमने थोड़ा थोड़ा कटिंग कर दिया है, यानी गोल शेप देने के लिए उसको कटिंग करना ज़रूरी था तो हमने उसको कटिंग में कर दिया है।
और कटिंग करने के बाद में उसमें हम लगा देंगे सिलाई। देखिए थोड़ा थोड़ा मार्जिन लेते हुए हम दोनों ही पार्ट को सिलाई कर लेंगे। नीचे वाले जो थ्री पीस थे उनका हमने कुछ भी अभी तक यूज नहीं किया, जो सिर्फ ऊपर जो बटरफ्लाई बनाई है उसके जो दो पार्ट हैं चार इंच और पाँच इंच वाले, उनको ही हमने इस टाइप से सिलाई कर दिया था। और बीच में से एक दो दो कॉर्नर को हमने थोड़ा थोड़ा कटिंग करके गोल शेप हमने दे दी है। उसके बाद देखिए क्या करेंगे, फिनिशिंग के लिए थोड़ा सा इधर कटिंग कर लेते हैं, कपड़ा अगर छोटा बड़ा रह गया तो। उसके बाद देखिए कट ज़रूर से लगा लीजिएगा, क्योंकि कट जब आप लगाते हैं तो आपको एकदम फिनिशिंग के साथ हर चीज़ मिलती है। कई लोगों के मन में सवाल आता होगा कि ये कट लगाने क्यों ज़रूरी है। इसलिए ज़रूरी है कि जब हम इसको पलटेंगे तो एकदम फिनिशिंग हमारी दिखाई देगी। अगर हम इसको कटिंग नहीं करेंगे तो ये वाला जो पार्ट है ये थोड़ा ज्वाइंट रहने की वजह से बाहर की तरफ हमें फिनिशिंग बहुत अच्छी नहीं मिलती है। तो आप चाहें तो कटिंग कर ले और ना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद देखिए बीच सेंटर से थोड़ा सा कट का निशान लगाएंगे और ये जो कट का निशान लगाया है इसी में से हम इसको पूरी डोरी को, सॉरी ये जो हमने बनाया था पीस, इसको पलट लेंगे। पलटना इसको नामुमकिन नहीं है, हाँ थोड़ा सा इसको आपको पेशेंस के साथ बनाएंगे क्योंकि बिल्कुल छोटा ही होल हमने इसमें किया था कपड़े का। और ये देखिए इस टाइप से हम इसको सीधा कर लेंगे।
और सीधा करने के बाद में इसे किसी भी नुकीली चीज़ से आप इसकी जो नोक है उसको अच्छे से निकाल लें। आप चाहें तो इस पर प्रेस कर सकते हैं और ना चाहें तो ऐसे भी इसमें काम चल जाएगा आपका, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखिए हमें रखते समय ये ध्यान रखना है, इस टाइप से हमें आगे पीछे नहीं रखना है। ये देखिए अपोजिट साइड में इन दोनों को हमें पार्ट को रखना है और कैसे सिलाई करेंगे वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले निकाल लेंगे इसका बीच का सेंटर।
जहाँ से कटिंग किया था और नीचे वाला बीच का सेंटर हम दोनों पार्ट में निकाल लेंगे। और उसके बाद हम सिलाई करेंगे तो जितना हो सके जितना इसको इस टाइप से आप सल डाल दीजिए और इसके साथ इसको सिलाई कर लीजिए।
आप अगर चाहें तो ये वाला जो पार्ट है ये आप सुई की हेल्प से भी कर सकते हैं,
ताकि बिल्कुल एकदम पास पास में हम ये सलवटें डाल सकें। और अगर आप मशीन से कर सकते हैं तो इस टाइप से मशीन से भी आप कर सकते हैं। दो से तीन बार इस मशीन को यहाँ पे घुमा दीजिए ताकि हमारी जो बटरफ्लाई है पक्की हो जाए बीच से। और ये देखिए इस टाइप की कुछ शेप आपको दिखाई देगी। इसके बाद में क्या करना है कि इसके बीच में कुछ हमें लगाना है, नोट करना है, तो आप चाहें तो मोती वगैरह लगा करके इसको बांध सकते हैं। यहाँ पे मैंने यहाँ पे ये डोरी ली है, ये देखिए स्टोन की जो आती है ये वाली मेरे पास रखी हुई थी, मैं इसी का यूज़ कर रही हूँ। इसको छोटा सा मैं कट करूँगी और इसके ऊपर से बांध देंगे हम इसको फिनिशिंग से। और फिर इसके बाद में जो नीचे वाला जो लटकन है उसका पार्ट भी हम बनाएंगे। तो जो लोग चैनल पर नए आए हैं उन सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिख रहे बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे होगा क्या कि जब भी कोई नई वीडियो हम अपलोड करेंगे तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन आएगा और आप वीडियो को फटाफट से देख पाएंगे। तो चलिए आ जाते हैं नीचे की तरफ। और नीचे की तरफ अगर आते हैं तो ये देखिए डोरी लगाते समय ये हमें स्पेशल ध्यान रखना है कि नीचे वाले साइड में ही हमें डोरी का ज़्यादा वाला पार्ट रखना है। उल्टे साइड से इसकी हम सिलाई करेंगे और नीचे जब लेकर के आएंगे तो इस कॉर्नर को हम अंदर की तरफ मोड़ देंगे, तो ये हमारी फिनिशिंग के लिए अच्छा रहेगा। और ये देखिए इस टाइप से हम तीनों को ही बना लेंगे। तो जो लोग नए आए हैं चैनल पे उनको मैं बता देती हूँ, आपको यहाँ पे मिल जाते हैं हर टाइप की वीडियो सिलाई से रिलेटेड, और भी बहुत सारी वीडियोज़ आपको काम की हर समय समय पर मिलती रहती हैं। तो जो लोग नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हाँ, जो लोग वीडियो देख रहे हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी है तो आप लाइक कीजिएगा, और दूसरा आपके जितने भी चाहने वाले हैं उनके साथ में शेयर भी कर दीजिए
ताकि उन्हें भी लटकन का एक प्यारा सा नया डिज़ाइन मिल जाए।
अब देखिए इसको सुई धागे की हेल्प से अटैच कर देंगे, अच्छे से इसको सिलाई कर देंगे हम। नीचे वाले जो पार्ट है उसमें तीन ये जो लड़ी हमने लगाई थी ये वाली हम लगा देंगे, और ऊपर वाली जो बांधने वाली है उस साइड में हम ऊपर का भी अटैच कर देंगे। तो इस टाइप से ये मिल जाती हैं आपको दो प्यारी प्यारी सी लटकन के डिजाइन बन करके हो गई है रेडी। आप चाहें तो इसे लटकन के डिजाइन में भी लगा सकते हैं, या फिर बच्चों की फ्रॉक वगैरह बना रहे हैं तो उसमें भी इसको फुल टाइप में आप बना सकते हैं। और हाँ, दूसरा भी आप कई तरीक़ों से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आपको कैसी लगी वीडियो, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल पर नए हैं तो जैसे मैं बोल चुकी हूँ please subscribe my channel and thank you for watching.